Hello students, my name is Satyendra Kumar and I welcome you to Let's Crack IIT JAM, जहां पर आपको मिलते हैं top educators, quality content and great learning experience. तो जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा जो session चल रहे हैं वो चल रहे हैं अभी differential equations के ऊपर। तो आज हम बात करेंगे some special differential equations of first order first degree. ठीक है, वो जैसे कि आपकी होती हैं, तो फटाफट सभी लोग आ जाइए। जैसे कि बर्नौलीज होगी, रिकाटी होगी, क्लैरियट्स होगी, तो इनके बारे में थोड़ा सा जानेंगे और देखेंगे इनको कैसे सॉल्व किया जाता है। तो फटाफट सभी लोग आ जाइए एंड session को ज्वाइन कर लीजिए, then हम अपना session स्टार्ट करते हैं। Hurry up and fast. <clears throat> चलिए, तो सभी को मेरी आवाज़ आ रही है? Am I audible to all of you? Am I audible to all of you? सभी को मेरी आवाज़ आ रही है? क्लियर आ रही है? ठीक है, चलिए तो session को स्टार्ट करते हैं। भाई session को स्टार्ट करने से पहले let me tell you something about myself. मेरा नाम Satyendra Kumar है। iit jam में मेरी रैंक रह चुकी है आर ट्वेंटी, गेट में आर सेवेंटी सिक्स और टीचिंग एक्सपीरियंस मुझे आठ साल से ज़्यादा का है। ठीक है, let's crack iit jam का टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। इसको ज्वाइन करने के फ़ायदे ये हैं कि आप यहाँ पर अपने डाउट्स भी शेयर कर सकते हैं, यहाँ पर आप अपने सजेशंस भी डाल सकते हैं। ठीक है, और आपको लेक्चर्स की आने वाली अपडेट्स हमारे बैचेस के बारे में पता चलता रहता है। इसका जो डिस्क्रिप्शन है वो आपको डिस्क्रिप्शन इसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज हम जो बात करेंगे बर्नौलीज की बात करेंगे, रिकाटी की बात करेंगे, क्लैरियट्स की बात करेंगे। ठीक है, तो फटाफट सभी लोग आ जाइए। ये हमारी क्या होती है, सम स्पेशल, हम कह सकते हैं these are some special differential equations, differential equations. ठीक है, तो इससे पहले मैं आपको थोड़ा Unacademy के बारे में बताता हूँ। देखिए, अगर आप iit jam की तैयारी कर रहे हैं, if you are preparing for IIT JAM and you are very serious about your goal of 2022, तो मैं आपको बता दे रहा हूँ, देखिए सबसे पहला आपको काम जो करना चाहिए वो है Unacademy की लर्निंग ऐप को आप इंस्टॉल कर लें। उसमें आपको मिलती हैं फ्री लाइव क्लासेस, उसमें आपको मिलती हैं free live classes, free quizzes आपको मिलते हैं वहाँ पर। ठीक है, इन सब के अलावा अगर आपको कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स चाहिए from Unacademy then you can go for plus subscription और आइकॉनिक Subscription. आइकॉनिक Subscription में आपको पर्सनल कोच मिल जाता है, ठीक है ना। आइकॉनिक Subscription में आपको पर्सनल कोच मिल जाता है जो आपकी हर एक्टिविटी को ट्रैक करता है। These personal coaches are those person जिन्होंने ऑलरेडी एग्जाम क्लियर किया हुआ होता है, ठीक है। तो अब जैसे इसकी फ़ीस होती है thirty four thousand, twelve months की फ़ीस है fifty eight thousand five hundred and eighteen months की फ़ीस है सेवेंटी टू थाउजेंड। बट अगर आपको पर्सनल कोच नहीं चाहिए, आप बाकी एक्स्ट्रा फीचर्स चाहते हैं तो you can go for plus Subscription, जिसकी फ़ीस है सिक्स मंथ्स के लिए seventy two hundred, but after using my code, और ये फ़ीस बढ़ने वाली है, this fees is going to be hiked, ठीक है ना। तो मेरा कोड यूज़ करेंगे SATY तो फीस इतनी है, बाकी वैसे फीस आपकी एट थाउजेंड होगी। तो मेरा कोड यूज़ करना ना भूले, इससे आपको सबसे ज़्यादा डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है ना। और ट्वेल्व मंथ्स की फ़ीस है टेन थाउजेंड, जिससे आपको नाइन थाउजेंड पड़ेगी आफ्टर यूजिंग माई कोड, ठीक है ना। ट्वेल्व थाउजेंड, टेन थाउजेंड एट हंड्रेड, ठीक। चलिए ओके, ये सारे बैचेस चल रहे हैं, आप देख सकते हैं ये सारे बैचेस हमारे चल रहे हैं, ठीक है। इन सारे बैचेस में दिस इज़ माई बैच, आप ये अभी चल रहा है ड्यूएट के लिए, लेकिन अभी जल्दी ही मेरा कोर्स लॉन्च होने वाला है iit jam 2022 mathematics के लिए, ठीक है। और वो कोर्स मैं बहुत जल्दी लाने वाला हूँ, और इस बात की गारंटी है कि अगर आप उस कोर्स को कर लेते हैं तो डेफिनेटली आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। जितने भी मतलब जो भी iit jam questions बना सकता है आप डेफिनेटली उसे क्लियर कर सकते हैं फ्रॉम Mathematics. अगर आप एमएससी Mathematics से करना चाहते हैं iit jam से, तो इस बैच को जरूर ज्वाइन करें। इनरोलमेंट वही रहेगा, आपको फ़ीस पे करनी पड़ेगी, मेरे कोड यूज़ करिएगा, ठीक है। अगर आपको मेरे बैच में एनरोल करना है, मेरा कोड यूज़ करिएगा SATY, ठीक है। और बैच में एनरोल होने के बाद एक काम करिएगा, ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप मेरा ही बैच देख सकते हैं, उसके बाद भी आप सभी बैच देख सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है ना। अनलिमिटेड एक्सेस आपको मिलता है। तो प्लस Subscription में आपको क्या मिलता है, लाइव क्लासेस के साथ डाउट, लाइव डाउट session मिलेगा। मतलब आपके जो भी डाउट आएंगे, मैंने दो क्लास में जो पढ़ाया, तीसरे क्लास डाउट रखी जाएगी, उसमें आपको जो भी डाउट आया वो लाइव में आपको सॉल्व करूँगा। क्वेश्चन में डाउट आ रहा है, कॉन्सेप्ट में डाउट आ रहा है, ठीक है। वीकली टेस्ट एंड क्विजेज होंगे, अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा आपको, मतलब अनलिमिटेड एक्सेस मतलब हर top educator का आप देख सकते हो content. Structured course mean starting से लेकर एंड तक सारी चीज़ें कवर करी जाएंगी, प्रॉपर हर चीज़ को वेल एक्सप्लेनेशन के साथ, ठीक है। आस्क का डाउट फीचर लॉन्च हो चुका है फॉर these eleven goals. आपको कभी भी डाउट आता है तो just ask a doubt button पे क्लिक करें, क्वेश्चन को सिलेक्ट करें, भेज दें, चूज़ करके कि कौन से सब्जेक्ट का है, आपको ऑप्शन तो आपको जो सॉल्यूशन है वो तुरंत आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए अब आते हैं हम अपने टॉपिक पर, that is some special differential equations, ठीक है। पहले मैं देख लेता हूँ कि some special differential equations, some special differential equations, ठीक है। आराम से पढ़ेंगे यार, देखो जब सीखो ना तो आराम से सीखो, आराम से सीखने में जो मज़ा है ना, जितना कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी होती है वो फटाफट सीखने में नहीं होता। फटाफट मैं अब चीज़ें समझा दूं, बोल दूं, फिर आप समझो सर ने क्या बोला था यहाँ पर। आराम से चीज़ें सीखो, आराम से समझाएंगे और क्लैरिटी के साथ समझाएंगे, ठीक है। तो हम यहाँ जो बात करेंगे सम स्पेशल differential equation किसकी, first order फर्स्ट ऑर्डर और फर्स्ट डिग्री की, इसकी बात करेंगे हम, ठीक है। अब इनमें कौन कौन सी आ जाती हैं, एक तो आ जाती है बर्नौलीज, ठीक है, एक आ गई रिकाटी, एक आ गया क्लैरियट्स। ये तीन हमें पढ़नी है, हमारे सिलेबस में है ये, ठीक है ना। सिलेबस में अगर आपको दिखाऊं तो देखिए ये हमारा सिलेबस है iit jam का। इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर integrating factor, homogeneous differential equations, ordinary differential equation, तो ये इस इसमें ये सारी चीज़ें आ जाती हैं, है ना। तो variable separable linear differential equation, ये तो यहाँ से आपका सेकंड ऑर्डर का स्टार्ट हो गया। बाकी फर्स्ट ऑर्डर में ये सारा फर्स्ट ऑर्डर फर्स्ट डिग्री का होता है, ठीक है। और ये जो चीज़ आती है हम ये भी कह सकते हैं these are reducible to linear differential equation, reducible to linear differential equation. Linear differential equation आपके सिलेबस में है, ठीक है ना। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर लीनियर differential equation आपके सिलेबस में होगा। First order first form, Bernoulli's exact, integrating factor, orthogonal trajectories, homogeneous, variable separable, linear differential equation. अब ये फर्स्ट ऑर्डर भी है, सेकंड ऑर्डर भी है, ठीक है ना। तो फर्स्ट ऑर्डर में ये रिड्यूसेबल हो जाते हैं, बस ये ध्यान रखिएगा, इसलिए स्पेशल सीरीज बोली गई है। तो इनको सॉल्व कैसे करेंगे, बस वही reducible to linear differential equation करके हम इनको सॉल्व करेंगे। तो फटाफट आज ये session को स्टार्ट करते हैं। Then तो आपको मैंने बता दिया कि हम जो पढ़ने वाले हैं आज क्या पढ़ने वाले हैं। Let me check your comments. चले भाई, यहाँ तक किसी को आ, कोई डाउट है कि हम क्या पढ़ने वाले हैं और कैसे करेंगे? चलो तो पहले स्टार्ट करते हैं बर्नौली से। किससे स्टार्ट करते हैं भाई? बर्नौली। आराम से सुनिएगा, बर्नौली इक्वेशन, ठीक है ना। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे फ्रॉम बर्नौली। क्या मेरी आवाज़ सभी लोगों को आ रही है? Am I audible to all of you? कोई आ, ऐसा तो नहीं है कि भाई मेरी आवाज़ ना आ रही हो। तो बर्नौली से स्टार्ट करेंगे। तो बर्नौली इक्वेशन क्या होती है, कब बनती है ज़्यादा? तो बर्नौली इक्वेशन का ये कॉन्सेप्ट आया, देखिए जब हम फ्लूइड डायनामिक्स पढ़ते हैं, फ्लूइड डायनामिक्स होता है जब हम जैसे कोई पाइप है, पाइप के थ्रू फ्लूइड हमारा जा रहा है, तो पर्टिकुलर पॉइंट पर फ्लूइड की क्या स्टेट है मोशन का, मतलब सपोज़ अब ये सपोज़ ये हमारा फ्लूइड है, ऐसे फ्लो कर रहा है, तो यहाँ पर जो पॉइंट है उसकी डायरेक्शन क्या होगी, किस डायरेक्शन में मूव करेगा, कितनी उसकी वेलोसिटी होगी, और यहाँ पर जो फ्लूइड है, फ्लूइड का मॉलिक्यूल है वो कैसे जाएगा, है ना। तो इसी चीज़ को, इसी डायनेमिक मोशन को एक्सप्रेस करा जाता है बर्नौली, जो हमारी differential equation बनती है। मैंने आपको बताया था कि जब भी कोई डायनामिक प्रोसेस आप पढ़ते हैं, वहाँ पर आपकी जब उसको इक्वेशन बनाते हैं तो वहाँ पर हमारी क्या बनती है, differential equations. तो ज़्यादातर फ्लूइड के केस में हमारी जो इक्वेशंस बनती हैं वो कुछ इस टाइप की बनती हैं, ठीक है ना, वो कुछ इस टाइप की बनती हैं, y dash plus p Y equals to Q Y की पावर n। ठीक है, अब जैसे कि आपको पता है P और Q क्या होते हैं, P और Q हमारे या तो कांस्टेंट होते हैं या फिर फंक्शन ऑफ x होते हैं, ये ध्यान रखिएगा। P और Q, these P और Q are या तो कांस्टेंट या तो फंक्शन ऑफ x। तो ऐसी जो differential equations बनती हैं ये ज़्यादातर फ्लूइड के केस में बनती है, तो ऐसी differential equations को बोला जाता है बर्नौलीज इक्वेशन। अब ये जो differential equation है आपको याद दिलाएगी लीनियर differential equation का, linear differential equation of first order first degree का याद दिलाएगी। वो क्या होती थी, dy by d x plus p y equals to q. बस यहाँ पे क्या देखो, ये dy by D x है, p भी है, y भी है, बस q के साथ क्या लग गया यहाँ पर, क्या लग गया यहाँ पर, y की पावर n लग गया, y की पावर n extra आ गया। अगर ये चीज़ नहीं होती तो ये लीनियर differential equation है। तो हम क्या करेंगे, इस differential equation को, बर्नौली differential equation को रिड्यूस करेंगे लीनियर differential equation में और उसे सॉल्व कर देंगे। अच्छा, लीनियर differential equation को कैसे सॉल्व किया जाता था, तो पहला स्टेप यही होता था कि अगर इक्वेशन इस फॉर्मेट में है तो dy by D x के साथ कुछ नहीं होना चाहिए। दूसरा स्टेप होता था, हम क्या निकालते थे वहां पर भाई, इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालते थे। कैसे, e की power integration of p d x, क्योंकि ये x का फंक्शन होता है। उसके बाद जो हमारा सॉल्यूशन होता था, सॉल्यूशन वो होता था y into integrating factor is equals to integration of q into integrating factor dx plus c। ये हमारा सॉल्यूशन हुआ करता था। तो बस हमें क्या करना है, इस बर्नौली इक्वेशन को कुछ भी करके रिड्यूस करना है लीनियर differential equation में और फिर सॉल्व कर देना है, that's it, यही हमारा काम है। ठीक है, तो इस तरीके से बर्नौली डिफरेंशियल। अब ये रिड्यूस कैसे करेंगे हम इस फॉर्मेट को, मतलब फॉर्मेट अगर मैं इसको इस तरीके से लिखूं, dy by d x equals to p, sorry plus p y equals to q, यहाँ पर क्या आ गया, y की पावर n। इस फॉर्मेट को इस फॉर्मेट में कैसे कन्वर्ट करेंगे वही चीज़ बस हमें देखनी है। ठीक है ना, यहाँ पर जो काम करना है बस वही करना है हमें एक्स्ट्रा। ठीक है भाई, बात समझ में आई आपको, क्लियर है? चलिए तो अब स्टार्ट करते हैं कि कैसे इस चीज़ों को सॉल्व किया जाता है। ठीक है, तो मैंने क्या किया, ये differential equation ले ली है और इसे रिड्यूस कैसे करूँगा पहले मैं आपको प्रॉपर प्रोसेस समझा देता हूँ, फिर इसके ऊपर क्वेश्चंस करेंगे। ठीक है, प्रॉपर हो सकता है प्रोसेस आपको अभी ना समझ में आए, लेकिन जब हम क्वेश्चंस करेंगे ना तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। तो अगर सपोज मेरे पास कोई differential equation है बर्नौली टाइप की, dy by d x plus p Y equals to Q y की पावर n। अब ये n कुछ भी हो सकता है, y स्क्वायर भी हो सकता है, y का क्यूब भी हो सकता है, है ना, y स्क्वायर y क्यूब, ठीक है ना। दिस शुड बी इंटीजर, लेकिन ये क्या होना चाहिए, इंटीजर, कोशिश ये होनी चाहिए, मतलब ये इंटीजर होना चाहिए, ठीक है ना, क्लियर है। चलो तो हम क्या करेंगे, y की पावर n से क्या कर देंगे, इसको डिवाइड कर देंगे, और ये n जो है ना हमारा या तो ज़ीरो या वन नहीं होना चाहिए, that should not be equals to zero और वन, ठीक है ना, क्योंकि अगर n ज़ीरो हो गया तो भी ये लीनियर differential equation बन गई, और अगर n वन हो गया तो भी ये लीनियर differential equation हमारी बन जाएगी, क्योंकि ये इधर आ जाएगा, वही फिर लीनियर differential equation है उसको वैसे ही सॉल्व कर देंगे। तो बर्नौली इक्वेशन में y की पावर जो n होती है वो ज़ीरो और वन नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब हम क्या करते हैं इसमें, ध्यान से सुनिएगा, मैं क्या करता हूँ, y की पावर n से सबको डिवाइड कर देता हूँ, ठीक है। तो y की पावर n से मैंने LHS को और RHS को डिवाइड किया, तो मेरे पास क्या बचा, d y by d x into one upon y की पावर n प्लस p। अब देखो ये y है, नीचे y की पावर n आएगा, नीचे क्या आएगा, y की power n equals to q, ये चीज़ आ गई। इसके बाद इस चीज़ को हम ऐसे लिख सकते हैं, वन अपॉन y की power n d y by d x plus p y की power n minus one, sorry minus n minus one, तो y की power minus n minus one हो जाएगा, ठीक है ना, minus n minus one equals to q। अब यहाँ पर एक चीज़ ये देख ध्यान देने की, देखिए मुझे इसे लीनियर differential equation में कन्वर्ट करना है। लीनियर differential equation क्या होती है, इस फॉर्मेट की होती है। तो देखिए q तो हमने हटा दिया है, यहाँ पे y आना चाहिए यानी डिग्री वन होनी चाहिए, बट यहाँ पर डिग्री वन नहीं है, तो इसे करना है। तो मैंने क्या करना है, ध्यान से सुनिएगा, मैंने इसकी जगह पर इसकी जगह पर कोई और वेरिएबल ले लिया। मैंने क्या कहा कि वन अपॉन वाई की power n minus one equals to मान लेते हैं v, कुछ और वेरिएबल मान लेते हैं। ऐसा करने से अगर मैं ये v लूँगा तो यहाँ पर dy by D x की जगह dv by D x होना चाहिए। उसके लिए मैंने बोथ साइड डेरिवेटिव लिया। जब बोथ साइड डेरिवेटिव लेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा, देखिए जो भी पावर होती है उसमें एक माइनस हो जाता है। अब ये जो भी पावर है उसमें एक और माइनस हो जाएगा, ठीक है ना। अब सपोज़ ये वैल्यू क्या है मेरे पास, ये है y की power minus n minus one, जिसे मैं ये लिख सकता हूँ कि minus n minus n plus one, हम ये कह सकते हैं this is the power of this, ठीक है। अब ये इस तरीके का है, तो अब मैंने दोनों साइड डेरिवेटिव लिया, तो दोनों साइड डेरिवेटिव लेने पर मेरे पास क्या बचेगा, दोनों साइड डेरिवेटिव लेने पर मेरे पास जो वैल्यू आ जाएगी that is minus n plus one, sorry minus n minus one minus n minus one, open करके भी लिख सकते हैं या फिर ऐसे भी लिख सकते हैं। मैं इसको ब्रैकेट में लिख लेता हूँ माइनस एन माइनस वन, ठीक है, वाई। अब ये माइनस एन प्लस वन है तो एक बार माइनस करेंगे तो मेरे पास क्या आ जाएगा, minus n equals to d y, d y by d x is equals to यहाँ पर हो जाएगा d v by d x. तो बोथ साइड डेरिवेटिव ले लिया विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो हमारे पास ये वैल्यू बचेगी। अब देखिए ये चीज़ क्या है, ये चीज़ क्या है, मैं इसे लिख सकता हूँ this is minus n minus one, ठीक है, वन अपॉन वाई की power n d y by d x is equals to d v by d x. अब ये चीज़ तो हमारी कांस्टेंट है, है ना, ये चीज़ तो हमारी क्या है, कांस्टेंट है। तो अब यहाँ पर वन अपॉन वाई की power n d y by d x बराबर हो जाएगा, ये ये वाली जो चीज़ है ना इसको इधर ले आएंगे वन अपॉन, क्योंकि ये कांस्टेंट है, ठीक है, and d v by d x. अब ये जो चीज़ थी ये हमारी कहाँ पर थी, ये चीज़ आपकी यहाँ पर थी, आपने देखा, ठीक है ना, तो इसकी वैल्यू आ गई। मतलब हमने v को ये पुट कर, हमने दो सब्सटीट्यूशन करने हैं, तो पहला सब्सटीट्यूशन ये और दूसरा सब्सटीट्यूशन ये करना है, ठीक है। तो बर्नौलीज इक्वेशन में हमने यही किया कि y की पावर n से, देखो इतना बड़ा करना नहीं है, ये मैं स्टेप प्रोसीजर बता रहा हूँ आपको, आगे कैसे करना है, क्वेश्चन कैसे फटाफट सॉल्व करना है वो देखेंगे। तो आपने क्या किया, y की पावर n से सबको पूरे इक्वेशन को डिवाइड किया तो ये चीज़ बनी थी। अब यहाँ पर ये जो चीज़ बनी थी इसका सब्सटीट्यूशन मैंने v मान लिया, ये इसको मैंने v सब्सटीट्यूट कर दिया, तो इसको भी सब्सटीट्यूट करना पड़ेगा, वो सब्सटीट्यूशन ये बैठेगा मेरा जो मैंने अभी यहाँ पर किया है, ठीक है, क्लियर है। यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई होगी, बट अगर कोई दिक्कत है तो बताइएगा, ठीक है। अब यहाँ पर हमने क्या किया, जब हमने ये सब्सटीट्यूशन कर दिए तो मेरे पास जो वैल्यू बचेगी, देखिए इसकी जगह पर मुझे क्या पुट करना है, ये वाली value, that is minus one upon minus n plus n minus one, ठीक है, d v by d x, d v by d x plus plus, अब देखिए ये जो y y अपॉन y की पावर n, यानी ये जो चीज़ थी, ये चीज़ की जगह मुझे क्या पुट करना है, v। तो ये हो गया p, p is a function of x, this is v and equals to q। अब इसको थोड़ा सा और अच्छे से बना देते हैं। मैंने बोथ साइड क्या किया, मल्टीप्लाई किया, किससे मल्टीप्लाई किया, माइनस एन माइनस वन से मल्टीप्लाई किया, तो यहाँ पर वन आ जाएगा, एक प्लस यहाँ पर आ जाएगा माइनस N minus one P V equals to minus N minus one. अब ये कांस्टेंट है, कुछ भी कोई दिक्कत नहीं करेगा। तो देखिए अब ये जो इक्वेशन बनी है ये हमारी किस टाइप की इक्वेशन बनी है, this is the equation of the type linear differential equation. अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, इसको सॉल्व करने के लिए मुझे क्या निकालना है, इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालना है। इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या होगा, इंटीग्रेटिंग फैक्टर होगा जो भी हमारा ये चीज़ है ना, ठीक है, ये तो मेरा क्या है, जो भी हमारा यहाँ पर क्या होगा, पी होगा। बात समझ में आई, जो भी यहाँ पर हमारा पी होगा उसको आपने क्या लेना है, ठीक है, जो भी हमारा यहाँ पर पी होगा उसको आपने क्या लेना है, integrating factor e to the power, ठीक है, यहाँ पर जो आपका इंटीग्रेटिंग फैक्टर होगा that is going to be, बताइए क्या होगा यहाँ पर आपका जो इंटीग्रेटिंग फैक्टर होगा यहाँ पर वो क्या होगा, मतलब जो भी चीज़ लिखी हुई है ना वो पूरी लिखनी है आपने, मतलब ये minus N minus one V के साथ जो भी है ये पूरा पी होता है हमारा, ठीक है, और ये पूरा क्यू बन जाता है हमारा, ठीक है। तो जो भी पूरा लिखा हुआ है उसको आपने इंटीग्रेटिंग निकालना है। अब मैं इसको पूरे को पी ही मान लेता हूँ, तो वही पी डी एक्स आपने करना है, ठीक है। इधर से आपका इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ जाएगा, फिर आपको सॉल्यूशन निकाल देना है। अब ये सॉल्यूशन y के साथ नहीं आएगा, किसके साथ आएगा, v के साथ आएगा। V into integrating factor equals to q into integrating factor d x plus c. अब v को जब वैल्यू v में आ जाएगी, v की जगह हमें पुट कर देना है y। हमने जो सब्सटीट्यूशन किया था, ये जो सब्सटीट्यूशन किया था, ये v की जगह हमें y पुट कर देना है, तो हमारा सॉल्यूशन आ जाएगा। तो ये था आपका क्वेश्चन करने का तरीका, ठीक है, कि किस तरीके से हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ये था एल्गोरिथम। अब इसके प्रोसेस पर चलते हैं, सीधा क्वेश्चन पर। अब क्वेश्चन में मुझे एक ट्रिक लगानी है, ध्यान से सुनिएगा। क्वेश्चन की ट्रिक क्या बनेगी, यहाँ से बनेगी। जैसे कभी भी आपको क्वेश्चन आ गया, सपोज आपके पास एक differential equation आ गई बर्नौली की, ठीक है ना, आपके पास एक बर्नौली की differential equation आ जाती है। For example question is d y by d x, ठीक है ना, क्वेश्चन फर्स्ट। तो यहाँ से मैं अब आपको ट्रिक बताऊंगा आपको फटाफट कैसे करना है। D y by d x plus four x y is equals to या plus x y cube is equals to zero. तो आप इसको ऐसे लिख सकते हैं d y by d x plus four x y, ठीक है ना, equals to minus x y का क्यूब। अब ये बर्नौली इक्वेशन है, आपको दिख रहा है ये बर्नौलीज इक्वेशन है, differential equation है, ठीक है। अब हमें इसे किस में कन्वर्ट करना है, dv by D x में कन्वर्ट करना है। तो कैसे कन्वर्ट करेंगे, देखो ये चीज़ क्या होती है, n होती है, ये चीज़ क्या होती है हमारी n।
तो आपने जब कन्वर्ट करेंगे ना तो सिंगल स्टेप में करेंगे, ये सारा प्रोसीजर फॉलो नहीं करेंगे, ठीक है ना, बेसिक से सारा प्रोसीजर फॉलो नहीं करेंगे। आपने देखा कि ये जो differential equation थी इसका फाइनली जो कन्वर्जन हुआ वो इस इस तरीके से हुआ। कैसे हुआ? बस हमें डिग्री को देखो, P जो था वो P का P ही रहेगा, Q जो था वो वैसे एज it is रहेगा, d ये यहाँ पर dy by D x की जगह क्या आ गया, dv by d x, dy by d x की जगह क्या आ गया, dv by D x आ गया, ठीक है। बस ये ध्यान रखो यहाँ पर क्या चीज़ आ गई हमारी, माइनस एन माइनस वन, और यहाँ पर भी माइनस एन माइनस वन आ गया। तो मतलब मैं एक सेकंड में फटाफट इसको सब्सटीट्यूट करके फाइनल लीनियर differential equation में रिड्यूस कर सकता हूँ। कैसे? dy by D x की जगह हमें क्या लिखना है, dv by D x. अब ये जो भी चीज़ है, ठीक है, ये p था, y की जगह क्या आएगा, v आएगा, लेकिन इस 4x को मल्टीप्लाई भी करना है किससे, इस 4x को मल्टीप्लाई करना है माइनस, अब देखो माइनस एन माइनस वन, ये थ्री है ना, तो ये माइनस टू हो जाएगा, माइनस टू होगा नहीं होगा, तो इस फोर को किससे मल्टीप्लाई करना है, माइनस टू से, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, v। यहाँ पर भी ये माइनस एक्स था, ठीक है, इस माइनस एक्स को किससे मल्टीप्लाई करना है, माइनस टू से। क्यों? क्योंकि यहाँ पर भी माइनस एन माइनस वन और यहाँ पर भी n minus n minus one. बस सिंपल आपका देखिए एक सेकंड में कन्वर्जन हो गया, मतलब ये बर्नौलीज इक्वेशन थी, अब ये कैसी इक्वेशन बन गई है हमारी, लीनियर differential equation बन गई है। dy by D x जिसे हम लिख सकते हैं minus eight x v equals to two x, हो गया ना। देखिए ये v जो है यहाँ पर डिपेंडेंट वेरिएबल है, तो ये हमारी लीनियर differential equation बन गई है। तो ये जो प्रोसेस मैंने आपको बताया था, पूरा एक्सप्लेन करने के लिए बताया था कि किस चीज़ को हमें क्या करना होता है, सब्सटीट्यूट करना होता है, किस चीज़ को सब्सटीट्यूट करना होता है। ये जो चीज़ होती है, जब हमने क्या करा, y की पावर n से डिवाइड किया, y की पावर n से डिवाइड करने के बाद यहाँ पर p के साथ जो भी फंक्शन आता है y की पावर में, उसको हमें सब्सटीट्यूट करना होता है, ठीक है। सब्सटीट्यूट करने के बाद फिर यहाँ पर हमने देखा कि ये जो वैल्यू है, ये वैल्यू किसके बराबर आती है, इसके बराबर आ जाती है। फिर हमने वही चीज़ें थोड़ा सा नॉर्मलाइज की और आंसर निकाला। अब देखिए जब आपकी इक्वेशन ये बन गई, आपको सॉल्यूशन करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। अब आपको पता है ये चीज़ क्या होती है, P होती है, this is P, this is Q, ठीक है। इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालेंगे, इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या होगा, इंटीग्रेटिंग फैक्टर होगा minus eight x d x, ठीक है। तो जब करेंगे तो e की पावर x की वैल्यू क्या होगी, माइनस एक्स स्क्वायर, तो ये माइनस एट बाहर हो गया, into x square by two हो गया।
ठीक है, तो यहाँ पर वैल्यू क्या आ गई, e की power minus four x square. This is going to be the integrating factor. अब सॉल्यूशन क्या होगा, सॉल्यूशन हो जाएगा हमारा, जब इंटीग्रेटिंग फैक्टर आपने निकाल लिया, सॉल्यूशन हो जाएगा v into integrating factor that is e की power minus four x square is equals to integration of e की power minus four x square integration factor into q that is two x, ठीक है ना, that is two x into d x plus c, ये हमारा सॉल्यूशन हो जाएगा। तो बस आपको इसको क्या करना है, इंटीग्रेट करना है। आपने इसको क्या करना है, यहाँ पर इंटीग्रेट करना है और आंसर निकालना है। बोलो बात समझ में आ गई, क्लियर है, इजीली सेकंड्स में हो जाएगा। बट उसके लिए आपको जो तरीका मैंने बताया है उसको थोड़ा सा आपने फॉलो करना है, ठीक है। बात समझ में आई, क्लियर है? बोलिए भाई यहाँ पर चीज़ें क्लियर हैं या नहीं क्लियर है? Is this thing clear to all of you? चलो तो अब यहाँ पर कैसे सॉल्व करें इसको, अब आप इस इंटीग्रेशन को कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ पर आपको v, v आपने लिख लिया, v into e की power minus four x square is equals to, यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, देखिए ये जो हमारा, देखिए ये चीज़ क्या होगी, अगर मैं e की पावर, सुनिएगा, अगर मैं e की power minus four x square को t मान, sorry minus four x square को आप t मान लीजिए, आपने क्या करा, ये माइनस फोर एक्स स्क्वायर आ रहा है तो माइनस फोर एक्स स्क्वायर को, माइनस फोर एक्स स्क्वायर को आप t मान लीजिए, तो डी टी क्या होगा, तो वो हो जाएगा माइनस एट एक्स, है ना, minus eight x d x किसके बराबर हो जाएगा, डी टी के बराबर हो जाएगा। अब यहाँ पे टू एक्स है तो टू एक्स के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, माइनस फोर से ऊपर और माइनस फोर से नीचे मल्टीप्लाई करना होगा, तभी ये माइनस एट आएगा। तो मैं कह सकता हूँ कि अगर मैं इसको लिखूँगा e की power t into d t, क्योंकि पूरा ये ये जो चीज़ होगी माइनस फोर से मल्टीप्लाई होकर और नीचे भी माइनस फोर से, तो ये माइनस एट एक्स हो जाएगा, तो मेरा ये पूरा डी टी में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है ना, प्लस सी। अब आप कह सकते हैं यहाँ पर वन अपॉन माइनस फोर आ जाएगा और e की पावर t का इंटीग्रेशन क्या होता है, e की पावर t ही रहता है, तो हमारा आंसर आ जाएगा v into e की power minus four x square is equals to minus one by four e की पावर t, मतलब वही चीज़ कर देंगे, यानी e की power minus four x square plus c. So this is going to be the solution, जिसमें आप आ, क्या कर देंगे, अब v की जगह वैल्यू पुट कर देंगे y की, ठीक है, v की जगह किसकी वैल्यू पुट कर देंगे हम, y की वैल्यू पुट कर देंगे, विच वॉज इक्वल्स टू, अब v क्या था, v होता है हमारा वन अपॉन y की पावर n माइनस वन, यानी n क्या था थ्री, थ्री माइनस वन यानी कि टू, तो v is equals to one by y square into e की power minus four x square ठीक है, is equals to minus one by four e की power minus four x square plus c. This is going to be the solution. इसको आप छोटा कर सकते हैं, कैसे, वाई स्क्वायर को वाई को इस मतलब स्क्वायर से हटा दीजिएगा और आंसर निकाल दीजिएगा, ठीक है ना। तो दिस इज द सॉल्यूशन, ये हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पर सॉल्यूशन हो जाएगा। Hope you guys have understood this, आपको यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अगर आप इसको बिल्कुल बेसिक से कर दें, बिल्कुल बेसिक से करते तो कैसे करते वो भी मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। बिल्कुल बेसिक से करते तो आप इस क्वेश्चन को कैसे करते, आप जैसे ये वाई डैश है plus four x y plus x y cube plus x y cube equals to zero, ठीक है ना। Y dash plus four x y plus x y cube equals to zero, ये चीज़ आ रही है आपकी। अब इसको आप बेसिक से अगर प्रॉपर सॉल्व करेंगे स्टेप बाय स्टेप तो वो थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा, बट मैं आपको करके दिखा देता हूँ। तो मैंने देखा भाई ये वाई डैश है d y by d x, ठीक है, प्लस फोर एक्स वाई, ये वाई है हमारा, equals to minus x y cube. तो यहाँ से मुझे पता चल गया दिस इज बर्नौलीज इक्वेशन। मैं क्या करूँगा, डिवीजन बाय वाई क्यूब करूँगा, तो यहाँ पर हो जाएगा वन अपॉन वाई का cube d y by d x, यहाँ पर हो जाएगा four x one upon y square is equals to यहाँ पर हो जाएगा माइनस एक्स। अब मुझे क्या चाहिए होता है, देखिए यहाँ पर मुझे v मतलब एक इस तरीके का वेरिएबल चाहिए होता है लीनियर पावर में, मतलब वन डिग्री में चाहिए होता है। तो मैंने इसकी जगह क्या मान लिया, v मान लिया, सब्सटीट्यूशन कर लिया। तो सब्सटीट्यूशन क्या करेंगे, यहाँ पर जो भी p के साथ लिखा होता है, ये p होता है ना, p के साथ जो भी चीज़ लिखी होती है उसको v मान लेते हैं। तो वन अपॉन वाई स्क्वायर को मैंने मान लिया v, तो हम कह सकते हैं माइनस टू अपॉन वाई का क्यूब, माइनस टू अपॉन वाई का cube d y by d x बराबर होता है किसके, d v by d x के। तो हम कह सकते हैं कि ये जो d v by d x होगा, अब यहाँ पर माइनस टू आप इधर ले आएंगे तो वन बाय वाई का cube d v d y by d x बराबर होगा minus one by two d v by d x, इसके बराबर होगा। तो आपने ये दोनों सब्सटीट्यूशन कर दिए, ये पहला सब्सटीट्यूशन, ये दूसरा सब्सटीट्यूशन, कहाँ पर, इस जगह पर आपने ये कर दिया, ठीक है। ऐसा करने से क्या होगा, सब्सटीट्यूशन करने के बाद मुझे क्या मिलेगा, minus one by two d v by d x plus four x v is equals to minus x, ये हो जाएगा। अब इसमें मुझे एक काम करना है, क्योंकि d v by d x मुझे खाली चाहिए होता है, इसका कोफिशिएंट वन चाहिए होता है, तो d v by d x मैंने बोथ साइड इधर भी माइनस टू से मल्टीप्लाई कर दिया, मतलब लेफ्ट हैंड साइड भी और राइट हैंड साइड भी। तो माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये तो वन हो जाएगा, इधर माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये माइनस एट एक्स हो जाएगा, और इधर माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये टू एक्स हो जाएगा। तो सेम चीज़ ही बनी है। देखिए यहाँ पर मैंने एक सेकंड में ये चीज़ निकाल दी थी, मतलब ये differential equation थी, इस differential equation को लीनियर differential equation में कन्वर्ट कर दिया था एक ही एक ही सेकंड में। और यहाँ पर आपको फिर क्या करना पड़ेगा, इतना बड़ा स्टेप करना पड़ेगा, ये चीज़ आने के बाद फिर आपको सॉल्व करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये जो प्रोसेस है conversion of Bernoulli's into conversion of Bernoulli's into linear differential equation, मैंने आपको तरी, दोनों तरीके से बता दिया है। ठीक है, बेसिक से भी और फास्ट कैसे करना है वो भी बता दिया है। ठीक है भाई, बात क्लियर है। अब क्वेश्चंस करेंगे और प्रैक्टिस करेंगे, फिर उसके बाद चलेंगे रिकाटी पर। ठीक है ना, अब चलेंगे फिर रिकाटी पर। चलिए, तो बर्नौलीज का यहाँ पर देखते हैं, क्वेश्चन है, मैं आपको यहाँ पर एक क्वेश्चन दे रहा हूँ, आपको सॉल्व करना है। Solve this differential equation, solve the differential equation, solve the differential equation. कौन सी differential equation? D y by d x equals to, sorry, d y by d x minus y equals to y square sin x plus cos x। ठीक है ना, sin x plus cos x, ये आपको सॉल्व करना है। ठीक है, सॉल्व करिए, आंसर बताइए। Find the solution of this differential equation, find the solution of this differential equation. तो यहाँ पर हमने देखा कि ये ये जो इक्वेशन है ये कैसी है, ये हमारी बर्नौलीज इक्वेशन है। कैसे? D y by d x है, हाँ है, यहाँ पर ये y है, p क्या है यहाँ पर वन, और ये q है फंक्शन ऑफ, देखिए p और q जो होते हैं आपको पता है, ये p और q या तो कांस्टेंट होते हैं या फिर फंक्शन ऑफ, या फिर फंक्शन ऑफ x होते हैं। तो ये x का फंक्शन है, यहाँ पर ये कांस्टेंट है। ठीक है, तो अब आप इसको अगर बेसिक से करेंगे, ठीक है, बेसिक से मतलब प्रॉपरली करेंगे तो क्या करेंगे, यहाँ पर y स्क्वायर से डिवाइड करेंगे। ठीक है ना, y स्क्वायर से आपको क्या करना है, डिवाइड करना है। एक तो ये तरीका है, दूसरा तरीका मैंने आपको फटाफट बताया है कि आपको कुछ नहीं करना, d y by d x की जगह d v by d x लिखना है।
और ये जो पावर होती है ना y की, इसे क्या बोलते हैं, n। तो आपको क्या करना होता है फटाफट सॉल्व करने के लिए, मैंने आपको ये बताया था कि आप क्या करें, dv by D x लिखें, minus n minus one, p as it is रहने दे, v लिख दे y की जगह पर, y की जगह पर क्या लिख दें, v, ठीक है, और यहाँ पर भी माइनस एन माइनस वन कर दें। तो मैं अगर आपसे यहाँ पर कहता हूँ कि इसमें n है तो माइनस एन माइनस वन क्या होगा, माइनस टू माइनस वन यानी कि माइनस वन होगा। तो मुझे क्या करना है, यहाँ पे d v by D x लिखना है, यहाँ पर माइनस वन से मल्टीप्लाई करना है, p कितना है, वन ही है, तो माइनस वन से और मल्टीप्लाई करेंगे तो ये प्लस वन हो जाएगा, और y की जगह क्या आ जाएगा, v। इधर भी हमें क्या करना है, ये हटा देना है और माइनस वन से मल्टीप्लाई करना है, तो माइनस वन से मल्टीप्लाई करके हो जाएगा sine x plus cos x. तो एक ही सेकंड में एक ही आ, हमारी जो ये बर्नौली इक्वेशन थी ये कन्वर्ट हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी किसमें, लीनियर differential equation में। अब आपको इसको सॉल्व करना है, इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालते हैं। इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या होगा हमारा, यहाँ पर e की पावर वन है तो आपको पता है dx, तो e की पावर x आ जाएगा। E की पावर x हमारा यहाँ पर क्या आ जाएगा, इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ जाएगा। अब इंटीग्रेटिंग फैक्टर सॉल्यूशन निकालते हैं, v को मल्टीप्लाई करेंगे e की पावर x से इज इक्वल्स टू, फिर क्या करना है, इंटीग्रेशन ऑफ q, q कितना है हमारा, माइनस माइनस बाहर ले लो, sine x plus cos x, ठीक है ना, sine x plus cos x और e की पावर x हमारा क्या हो जाएगा, ये आपका इंटीग्रेशन होगा, ठीक है। देन उसके बाद प्लस सी आएगा। अब आपको इसका इंटीग्रेशन आपको करना पड़ेगा, ठीक है ना, तो मैं इसको फास्ट कर देता हूँ, ठीक है, लेकिन आपको इंटीग्रेशन इसको करना आना चाहिए, ठीक। तो इसका जो इंटीग्रेशन होगा, यहाँ पर मैंने लिख दिया v इंटू ई की पावर x, v into e की पावर x, ठीक है, जो वैल्यू होगी that is going to be e की पावर साइन x, e की पावर x साइन x, ठीक है ना, e की पावर x साइन x होगा और माइनस जो होता है वो बाहर होगा प्लस सी, ठीक है, e की power x sine x plus c हमारा आंसर हो जाएगा। तो v की जगह पर आप क्या पुट कर देना है, अब देखिए v आप क्या लेते हो, जो भी v के साथ, देखो आप जानते हो कि जो py होता है ये डिवाइड होता है y की पावर n से, तो वैल्यू जो आती है p के साथ वो क्या लिखी होती है, one upon n minus one, ठीक है ना। तो v की वैल्यू हम क्या मानते हैं, v की वैल्यू मानते हैं y की value minus y n minus one, ये मानते हैं। तो v हमेशा इसके बराबर पुट होता है, यानी v, और आपको पता माइनस एन माइनस वन कितना था, वो था माइनस वन, तो v की power minus one equals to v, तो हम यहाँ पर v की जगह पर लिख देंगे one by y into e की power x equals to minus e की power x sine x plus c.
आप इस सबको नीचे ले आ सकते हो, ठीक है ना, ये नीचे आ जाएगा और y में हमारी इक्वेशन बन जाएगी, ठीक है ना। तो this is the solution of this differential equation. कौन सी differential equation का? इसका। तो ये differential equation किस में थी? बर्नौलीज में थी, बट आपने इसको सॉल्व कर दिया। बोले बात समझ में आई? ठीक है, चलो और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं इसके ऊपर, देन हम चलेंगे रिकाटी के ऊपर, ठीक है ना, फिर चलेंगे रिकाटी के ऊपर। तो इसको मैं थोड़ा सा रब कर देता हूँ क्योंकि यहीं पे सॉल्व कर लेते हैं। तो ये मेरा जनरल जो मेथड आपको बताया था, इसके बाद ये क्वेश्चन हटा देते हैं और यहीं पर सॉल्व करते हैं क्वेश्चन। देखिए जब तक आप दो तीन क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक आप इजीली समझ में नहीं आता, ठीक है। तो आराम से सीखे के सीखेंगे और अच्छे से सीखेंगे, जब मतलब ताकि कभी भी दिक्कत ही ना आए, ठीक है। तो ये ध्यान रखो, बर्नौलीज इक्वेशन जो होती है वो रिड्यूसेबल टू लीनियर होती है, रिकाटी भी हमारी रिड्यूसेबल टू लीनियर होती है, ठीक है ना। चलिए तो क्वेश्चन देख लेते हैं इसके ऊपर। तो let's take a question, solve the equation, solve the differential equation. आपको differential equation सॉल्व करनी है। क्या इक्वेशन है? Y dy by dx plus x y square is equals to x, is equals to x। तो सबसे पहले मैंने dy by D x निकालने की कोशिश की, क्योंकि देखिए जब तक dy by D x नहीं निकालते तब तक हमें समझ नहीं आता कि वेरिएबल सेपरेबल है या फिर हम होमोजीनस है या लीनियर differential equation है या एग्जैक्ट differential equation है, हमें समझ में नहीं आता। तो dy by D x निकालते हैं, तो dy by D x जब हमने निकाला तो यहाँ पर आ गया x y is equals to x into one by y, ठीक है। अब यहाँ पर देख के हमें लगा कि ये dy by D x है, यहाँ पर y की वन पावर है, बट यहाँ पर ये क्या हो गया, ये तो y यहाँ पर भी आ रहा है, y की पावर माइनस वन, इसका मतलब ये लीनियर differential equation में रिड्यूस हो सकती है, बर्नौलीज इक्वेशन है। ये कैसी इक्वेशन है? बर्नौलीज इक्वेशन है हमारी, ठीक है ना। ये कैसी इक्वेशन है हमारी? बर्नौलीज इक्वेशन है। तो चलिए बर्नौलीज इक्वेशन है तो सॉल्व करते हैं। तो मैंने देखा कि अगर इसमें इसको प्रॉपरली लिखूंगा तो that is going to be d y by d x plus x y equals to x y की पावर माइनस वन। अब आपको एक चीज़ पता है कि हम या तो बेसिक से करें कि y की पावर माइनस वन से सबको डिवाइड करें फिर सब्सटीट्यूशन लें, या फिर सीधा करो dy by D x क्या होगा, dv by D x होगा।
plus y की जगह पर क्या होगा, v होगा, लेकिन ये जो x है ये किससे मल्टीप्लाई होगा, ये माइनस एन माइनस वन से दोनों मल्टीप्लाई होते हैं, पी बी और क्यू बी। अब ये y है कितना, ये माइनस वन है, तो minus one minus one minus two, तो ये माइनस एन, ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू आ जाएगी। तो ठीक है भाई, टू पुट कर दिया हमने, तो टू इंटू एक्स यहाँ पर हो जाएगा और यहाँ पर भी हो जाएगा हमारा two x. So now this is a linear differential equation in v, dependent variable v। अब ये जो लीनियर differential equation आई है इसको सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना है, अब ये जो लीनियर differential equation आई है इसको सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना है, जस्ट do what, ये लीनियर differential equation आ गई, इसको सॉल्व करते हैं। आ, कैसे सॉल्व करें, इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालेंगे। इंटीग्रेटिंग फैक्टर जो होगा मेरा वो होगा e की power two x d x which is equals to e की पावर एक्स स्क्वायर, ठीक है, e की पावर एक्स स्क्वायर हो गया। तो ये वैल्यू हो जाएगी v इंटू ई की power x square is equals to q कितना है मेरा टू एक्स है, q कितना है मेरा टू एक्स है, और ये हो जाएगा इंटू ई की power x square d x. अब यहाँ पर हम सब्सटीट्यूशन कर लेंगे, सब्सटीट्यूशन क्या कर लेंगे यहाँ पर, अब v इंटू ई की power x square equals to, हमने एक्स स्क्वायर को t मान लिया, एक्स स्क्वायर को t मान लिया, तो अगर एक्स स्क्वायर को आप t मानोगे तो टू एक्स डी एक्स बराबर होगा डी टी के, तो यही हो गया। तो e की पावर t, e की power t d t plus c, c हमने पहले लगा दिया, तो v इंटू ई की पावर एक्स स्क्वायर, अब ये क्या होगा, e की पावर t रहेगा और e की पावर t क्या है, वही सेम चीज़, e की पावर, e की पावर एक्स स्क्वायर, ठीक है, e की power x square plus c. So this is the solution. अब v की जगह पुट करना है हमें, देखिए v होता है v की power minus n minus one, ये होता है। अब माइनस एन माइनस वन आपको पता है टू है, तो हम कह सकते हैं y स्क्वायर इंटू ई की power x square equals to e की power x square plus c is the solution of this differential equation, ठीक है ना। ये हमारा इस इक्वेशन का क्या हो जाएगा, सॉल्यूशन हो जाएगा। क्या यहाँ पर आपको बात समझ में आई, क्लियर है ये चीज़ें, इज एवरीथिंग क्लियर here? अगर कोई डाउट है तो बताइए, कोई भी डाउट है तो बताइए, anyone having any doubt here मुझे बताइए क्या डाउट है। ठीक है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो देख लीजिए इस क्वेश्चन में यहाँ पर कहाँ कहाँ पर भी डाउट आ रहा है तो let me know about the doubt, जल्दी बताइए भाई, कहीं पर भी डाउट आ रहा है तो बताइए मुझे।
Anyone facing any doubt? चलिए जल्दी बताइए, देन आगे चलते हैं। भाई कोई डाउट है? एनीवन हैविंग एनी डाउट? जल्दी बताइए। चलो तो अगर डाउट नहीं है अब आगे चलते हैं, ठीक है। अगर डाउट नहीं है तो आगे चलते हैं, लेट्स रिकाटी पर चलते हैं, ठीक है। या फिर एक और क्वेश्चन करना चाहते हैं बर्नौली के ऊपर तो वो भी कर सकते हैं। So next question is solve the differential equation, solve the differential equation, solve the differential equation, ठीक है ना, सॉल्व द differential equation. और differential equation है two x y dash, two x y dash equals to ten x cube y की पावर फाइव प्लस वाई, ठीक है। हमने जब इस इक्वेशन को देखा तो हमने देखा this is two x d y by d x minus y equals to ten x cube y की पावर फाइव। अब इस x को मैंने सबसे डिवाइड कर दिया तो d y by d x minus one upon two x यहाँ पर हो गया y equals to two x से यहाँ पर डिवाइड करेंगे तो this is five x cube five x square and y की पावर फाइव, ये हो गया। तो ये इक्वेशन हमारी कन्वर्ट हो गई है बर्नौलीज, ये दिखाई दे रहा है साफ साफ कि ये बर्नौलीज इक्वेशन है। अब बर्नौलीज इक्वेशन को फटाफट, क्योंकि ये लीनियर differential equation होती नहीं है तो इसे कन्वर्ट करेंगे हम। तो सीधा कन्वर्ट किया तो हमारा जो कन्वर्जन होगा वो आपको पता है क्या होगा, यहाँ पर हो जाएगा हमारा d y d v by d x, d y by d x की जगह क्या लिखते हैं, सीधा d v by d x. अब यहाँ पर y की जगह क्या लिखना है, v लिखना है, लेकिन ये ध्यान रखिएगा कि माइनस एन माइनस वन क्या होगा, देखिए यहाँ पर फाइव है तो माइनस एन माइनस वन की जो वैल्यू होती है वो होती है यहाँ पर फाइव माइनस वन फोर यानी माइनस फोर। तो मैं माइनस फोर से इधर भी मल्टीप्लाई करूँगा और माइनस फोर से इधर भी मल्टीप्लाई करूँगा। तो जब माइनस फोर से इधर मल्टीप्लाई किया तो ये हो जाएगा प्लस, और फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू बाई एक्स हो जाएगा, तो प्लस टू अपॉन एक्स, ये y की जगह हो जाएगा v is equals to minus four से इधर भी मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस फोर से करेंगे तो माइनस ट्वेंटी एक्स स्क्वायर ये मेरा हो जाएगा।
अब ये जो है मेरी प्रॉपर differential equation बन गई है, लीनियर differential equation. अब इस लीनियर differential equation को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम निकालेंगे इंटीग्रेटिंग फैक्टर। इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या आएगा, e की power two by x d x, जिससे हमारी वैल्यू आएगी यहाँ पर e की पावर log x है ना, टू log x। तो हम कह सकते हैं e की power log e x square, क्योंकि टू log x वो इधर x स्क्वायर हो जाएगा और ये चीज़ सारी हट कर क्या हो जाएगी, x स्क्वायर हो जाएगा। तो हमारी जो सॉल्यूशन बनेगा वो बनेगा v into x square equals to integration of minus twenty x square into x square d x plus c. अब v into x square की वैल्यू हो जाएगी ट्वेंटी एक्स की पावर फोर, तो डिवाइड बाई फाइव हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी इंटू एक्स की power five upon five plus c, तो फाइव से कैंसिल आउट हो गया माइनस फोर। और v की वैल्यू हमें पता है कि minus n minus one, v क्या होता है हमारा, y की value minus n minus one, और माइनस एन माइनस वन क्या है हमारा, माइनस फोर। सो v की जगह पुट कर देंगे वन अपॉन y की power four into x square equals to minus four x की power five plus c. This is going to be the solution of this differential equation. बोलिए बात समझ में आई? यहाँ पर कोई भी डाउट, क्लैरिटी है कॉन्सेप्ट में? चलिए अब हम चलते हैं रिकाटी की तरफ, ठीक है। Let's do questions on Riccati. तो ये बर्नौलीज इक्वेशन के बारे में समझाया था मैंने यहाँ तक। अब यहाँ पर ये जो क्वेश्चंस हैं इनको हटाकर रिकाटी के बारे में देखते हैं। चलिए रिकाटी, सो रिकाटी के बारे में आते हैं, रिकाटी के बारे में देखते हैं। Riccati differential equation क्या होती है हमारी, किस टाइप की होती है वो मैं आपको बताता हूँ, और ये भी हमारी लीनियर differential equation में ही रिड्यूस होती है। Riccati differential equation, Riccati's equation, ठीक है। तो ये भी नॉन लीनियर differential equation होती है जिसे लीनियर differential equation में कन्वर्ट किया जाता है, ठीक है ना। फर्स्ट ऑर्डर, ये क्या होती है हमारी फर्स्ट ऑर्डर रिकाटी जो होती है वो हमारी first order non linear differential equation होती है रिकाटी, ठीक है। Non linear first order differential equation, non linear differential equation, ठीक है। बात समझ में आई?
चलिए, तो उसका जो फॉर्मेट होता है वो कैसा होता है कि dy by d x, d y by d x क्या होता है यहाँ पर, पी एक्स, पी एक्स क्या होगा, कांस्टेंट होगा x का फंक्शन, ठीक है, y का स्क्वायर प्लस क्यू एक्स, यहाँ पर y होता है, प्लस आर एक्स होता है, ठीक है। हम ये कह सकते हैं कि अगर ये आर एक्स ना हो, अगर आर एक्स की जगह आर एक्स ना हो तो ये कौन सी इक्वेशन है हमारी, ये बर्नौलीज इक्वेशन है with degree equals to two, y की वैल्यू जो एन की वैल्यू है वो टू होगी, होगी नहीं होगी, बिल्कुल। तो यहाँ पर ये हमारा लीनियर डिफरेंशियल यानी बर्नौली इक्वेशन में जहाँ पर y का स्क्वायर होता है, मतलब n की वैल्यू टू होती है, उसमें प्लस आर एक्स कर दें तो ये Riccati Equation बन जाती है। तो जिस तरीके से जैसे हम बर्नौली को लीनियर में कर सकते थे क्योंकि वो भी नॉन लीनियर थी, तो यहाँ पर भी इसको भी लीनियर में कन्वर्ट करके हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। यहाँ पर भी इसको जैसे मैंने अभी बताया कि बर्नौली को कैसे कन्वर्ट करते थे, शॉर्ट में बताया, तो पहले इसकी भी थ्योरी समझेंगे फिर इसका भी शॉर्ट सीखेंगे, ठीक है। तो this is the Riccati equation, ये first order non linear differential equation है और आप देख रहे हैं कि इसका मैचिंग बिल्कुल बर्नौली से मैच कर रहा है। अगर इसको हटा दें और इसको हटा दें तो ये बर्नौली इक्वेशन बन जाएगी वेयर वाई एन की वैल्यू टू है, ठीक है ना। जैसा मैंने आपको यहाँ पर दिखाया है कि इस तरीके की बन जाएगी, यहाँ पर एन की वैल्यू टू कर दें और आर एक्स हटा दें तो ये बर्नौली इक्वेशन ही है। कौन, Riccati Equation. अब इसको सॉल्व कैसे किया जाता है, ठीक है ना। देखो जब भी आपकी Riccati differential equation दी जाती है, इस तरीके की Riccati differential equation दी जाती है, तो वहाँ पर आपको एक सॉल्यूशन दिया जाता है। क्या दिया जाता है, सॉल्यूशन ऑफ differential equation आपको पहले ही दिया जाता है। सॉल्यूशन ऑफ differential equation आपको दिया जाता है। अगर नहीं दिया जाएगा तो क्या करेंगे तो भी बताऊंगा। सॉल्यूशन ऑफ differential equation आपको दिया जाता है, वो सॉल्यूशन किस तरीके के होते हैं वो भी पता चलेगा अभी, ठीक है। तो रिकाटी की एक पहचान और है कि वो सॉल्यूशन ऑफ differential equation दिया जाता है आपको, ठीक है ना। एक ऐसी वैल्यू जिससे ये लीनियर डिफरेंशियल मतलब ये जो differential equation है ये सेटिस्फाई हो जाती है, वो ऐसा सॉल्यूशन हमें दिया जाता है, ठीक है, क्लियर है, चलो ओके। तो अब रिकाटी को हमें लीनियर differential equation में कन्वर्ट करने के लिए क्या क्या स्टेप फॉलो करने हैं वो चीज़ आपने ध्यान देनी है यहाँ पर, ठीक है। तो कैसे करते हैं ये ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। तो हम सब्स्टिट्यूशन करते हैं यहाँ पर, ठीक है। क्या सब्स्टिट्यूशन करते हैं, हम सब्स्टिट्यूशन करते हैं y का, y का सब्स्टिट्यूशन करते हैं v plus one by z, ठीक है ना। Y का सब्सटीट्यूशन करते हैं v plus one by z में हम सब्सटीट्यूशन करते हैं, where z is also variable and v is also variable. V क्या है, सॉल्यूशन, सॉल्यूशन की जगह पुट होगा, मैं बताऊंगा। ये हमारा v क्या होता है, सॉल्यूशन होता है, जो सॉल्यूशन गिवन होगा ना आपको, ये सॉल्यूशन यही होता है। ये कांस्टेंट भी हो सकता है या फिर x में कोई वैल्यू होगी, and this is always a variable, this is a z is also always a variable, ठीक है ना। चलिए, तो हमें क्या करना होता है, सब्सटीट्यूशन करना होता है। जैसे हमने बर्नौली में भी क्या किया, सब्सटीट्यूशन किया, ऐसे यहाँ पर भी सब्सटीट्यूशन करना होता है, y equals to v plus one by z. कभी कभी किसी किसी बुक में आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा होता है y equals to v plus u, बात एक ही है, आप वन बाई जेड ले लो, आप u ले लो, बात एक ही है, कैसे मर्जी वैसे सॉल्व करो, ठीक है ना। समझ में आ गई बात। तो कुछ किसी किसी बुक में कुछ ऐसे लिखा होता है कि v, v plus u ले लेते हैं, और किसी किसी बुक में v plus one by z लिखा होता है, ठीक है, बात समझ में आ गई। तो कंफ्यूज नहीं होना। तो हमें क्या करना होता है, इस differential equation को हम, ये नॉन लीनियर थी, इसको लीनियर में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, ये सब्सटीट्यूशन करते हैं। चलो, तो y को तो सब्सटीट्यूट कर लिया, अब dy by D x की जगह क्या सब्सटीट्यूट करेंगे, तो सॉल्व करते हैं। तो dy by D x क्या होगा, y डैश हो जाएगा इधर तो। अब y डैश क्या होगा, यहाँ पर v डैश हो जाएगा, प्लस वन बाई जेड स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पर, क्योंकि नीचे है ना, और यहाँ पर z डैश हो जाएगा, ठीक है। ये बात समझ में आई, जिसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, that is d y by d x, d y by d x जो होगा वो किसके बराबर होगा, d v by d x plus one by z square d z by d x, ठीक है। तो हमें ये दो सब्सटीट्यूशन करने होते हैं, और ये दो सब्सटीट्यूशन करने के बाद हमारी जो Riccati Equation होती है वो ऑटोमेटिकली किसमें कन्वर्ट हो जाती है, लीनियर differential equation. और लीनियर differential equation आपको सॉल्व करनी आती है। तो एक बार पुट करके देखते हैं यहाँ पर, जब मैंने ये चीज़ पुट की यहाँ पर तो देखिए क्या आता है मेरे पास। तो यहाँ पर dy by D x की जगह मैंने क्या पुट किया, v dash plus one upon z square z dash. अब ये ध्यान, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा कि ये जो z है ये वेरिएबल है हमारा, ठीक है ना, जो अब y से कन्वर्ट हो गया है, तो मेरी इक्वेशन y वेरिएबल, अब तक डिपेंडेंट वेरिएबल कौन था, डिपेंडेंट वेरिएबल y था, ये मेरा क्या था, डिपेंडेंट वेरिएबल था। अब ये डिपेंडेंट वेरिएबल हो जाएगा, सब्सटीट्यूशन करने के बाद ये डिपेंडेंट वेरिएबल हो जाएगा, ठीक है। ये मेरा क्या है, v डैश, ये सॉल्यूशन होता है, ये या तो x में होगा या कांस्टेंट होगा, v डैश जो भी होगा, ठीक है ना। This is going to be either constant या value, it is going to be in x, ठीक है ना, x का फंक्शन होगा। इक्वल्स टू, ये चीज़ मैंने लिखी, equals to d y by d x की जगह पुट कर दिया p x y square, p x, अब पी एक्स क्या है मेरा फंक्शन इन, ठीक है, तो पी, पी को पी रहने दो, तो P क्या है मेरा, फंक्शन इन x, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ये फंक्शन इन x है। देन उसके बाद यहाँ पर जो वैल्यू आएगी y स्क्वायर है, तो y स्क्वायर की जगह पर क्या पुट होगा, v plus one by z, v plus one by z का whole square plus q v plus one by z, v plus one by z plus r, है ना, ये r हो गया। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे, इसको थोड़ा सा आ, इसको सॉल्व करेंगे, ओपन करेंगे चीज़ों को, ये we square ये सब चीज़ें आएंगी, तो उसको मैं सॉल्व करके इधर लिख लेता हूँ। देखिए फाइनल जो बनेगा, मैं फाइनल लिख देता हूँ फिलहाल। फाइनल जो मेरे पास बनेगा वो बनेगा one upon minus one upon z square, ठीक है ना, z dash equals to P two v upon z plus one upon z square, ठीक है, plus q by z, q by z, ठीक है। बात समझ में आई, क्लियर है। अब ये मेरी बर्नौली इक्वेशन बन गई है। ये मेरी कौन सी इक्वेशन बन गई है, बर्नौलीज इक्वेशन बन गई है। This is Bernoulli format, this is Bernoulli format, ठीक है ना। ये मेरा क्या बन गया है, बर्नौली फॉर्मेट बन गया है, ठीक है। जिसे सिंप्लीफाई करने के बाद, जिसे सिंप्लीफाई करने के बाद मेरी जो वैल्यू आएगी, आ, और ये जो था v जो था, v आपको पता है v का एक सॉल्यूशन है, vx is the solution, vx is a solution of equation, of जो इक्वेशन है Riccati Equation का वो सॉल्यूशन होता है। तो जो v डैश की वैल्यू होगी वो मैंने सब्सटीट्यूट कर दी है p v square plus q v plus r, ठीक है ना, सॉल्यूशन होगा। तो इसलिए यहाँ पर v डैश जो था, ये जो v डैश था, यहाँ पर v डैश दिख रहा है ना आपको, ये v डैश मैंने क्या पुट कर दिया है, इसके बराबर पुट किया है। क्यों? क्योंकि देखिए जब मैंने बोला कि v एक सॉल्यूशन है, v एक सॉल्यूशन है, तो मतलब मैं अगर v पुट करूँगा, मतलब मैं v एक सॉल्यूशन है, मतलब अगर मैं आ, ये जो आपकी आ, y की वैल्यू है, y की वैल्यू की जगह मैं अगर v पुट करूँगा तो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड मेरा बराबर हो जाएगा। Y की जगह अगर मैं v पुट करूँगा तो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड मेरा बराबर हो जाएगा। तो मैं कह सकता हूँ दिस इज v डैश और ये हो जाएगा p plus q plus r, ठीक है ना, यही चीज़ है, p v square plus q v and plus q r, ठीक है। इसलिए मैंने ये पुट कर दिया था v डैश की जगह पर। तो v डैश की जगह पर मैंने ये पुट करा और फिर मेरा ये फाइनल सॉल्यूशन ये चीज़ आ गई, ठीक है ना। और ये किसके फॉर्मेट में, हमारी बर्नौली के, फिर उसे first order linear differential equation में कन्वर्ट करेंगे और सॉल्व कर देंगे, ठीक है, तो ये हमारा प्रोसीजर होता है यहाँ पर। बस क्या सब्सटीट्यूशन करना है, अभी जब हम क्वेश्चन करेंगे तो अच्छे समझ में आ जाएगा आपको। मुझे दो सब्सटीट्यूशन करने हैं। पहला ये कि v की value v plus one by z लेनी है और y dash की वैल्यू ये लेनी है। ये दो सब्सटीट्यूशन आपने कर देने, फिर आपका बर्नौली, फिर बर्नौली के बाद ये लीनियर differential equation में कन्वर्ट हो जाना है, ठीक है ना। लीनियर differential equation में फिलहाल ये कन्वर्ट हो जाएगा फाइनली। चलो तो क्वेश्चन के थ्रू जानते हैं कि इसको, सॉरी क्वेश्चन के थ्रू जानते हैं इसको सॉल्व कैसे करना है, ठीक है। Let's do question on this और फिर इजीली आपको ये चीज़ अच्छे से समझ में आ जाएगी। Sagar Tiwari, hello hello brother. चलिए ये बात समझ में आई आपको, यहाँ तक कोई डाउट? अब जब तक क्वेश्चन नहीं करेंगे तब तक थोड़ी चीज़ें समझ में नहीं आएंगी, तो क्वेश्चन करते हैं। और ये जो मैंने सब्सटीट्यूशन आपको बोले, देखो ये नॉन लीनियर इक्वेशंस होती है, बर्नौली भी रिकार्टी भी, लेकिन अगर आप सब्सटीट्यूशन करेंगे प्रॉपर तो ये लीनियर में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। अब जैसे क्वेश्चन आपको किस तरीके से दिया होगा, क्वेश्चन बोल रहा है find the general solution. Question इस तरीके से बोलेगा, find the general solution, find the general solution of differential equation. Differential equation का जनरल सॉल्यूशन बताना है, ठीक है। और differential equation क्या है मेरी, y dash equals to y dash equals to y square minus two x minus one y plus x square minus x plus one. तो ये हमारी differential equation है। इस differential equation को पढ़ते ही हम समझ में आ गए, देखो ये y dash है, ये y square है और ये y है। जहां पर भी y dash, y square और y आ जाए तो वो रिकार्टी है। और दूसरी पहचान ये होती है कि सॉल्यूशन भी दिया होता है, if y equals to x is the solution, is a solution of differential equation, solution दिया होता है, ठीक है ना। तो रिकार्टी की दो पहचान होती है, सॉल्यूशन भी दिया होता है। अगर बाई चांस सपोज सॉल्यूशन नहीं दिया हुआ y equals to x, तो ये सॉल्यूशन है क्या, मैं आपको बताता हूँ। देखो अगर मैं y की जगह x पुट करूंगा ना, तो ये जो लेफ्ट हैंड साइड है और ये जो राइट हैंड साइड है ये सेम हो जाएगी, मतलब बराबर हो जाएंगे। चलो पुट करके देखते हैं, सॉल्यूशन का मतलब जानते हैं यहाँ पर क्या होता है। तो देखिए मैं यहाँ पर जब पुट करूंगा y की वैल्यू x, तो dy by D x क्या होगा, वन होगा, लेफ्ट हैंड साइड में वन आ गया। Y स्क्वायर क्या होगा, x स्क्वायर होगा। ये चीज़ क्या होगी, अब ये x है तो ये माइनस टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ये चीज़ क्या हो जाएगी, प्लस एक्स हो जाएगा। ये चीज़ क्या है मेरी, एक्स स्क्वायर है, ये चीज़ क्या है, माइनस एक्स है, ये क्या है, प्लस वन। देखो ये कैंसिल आउट हो रहा है, ये एक्स स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया, ये भी कैंसिल आउट हो गया, left hand side right hand side दोनों बराबर आ रही है, नहीं आ रही है? आ रही है। तो ये जो सॉल्यूशन होता है ये ये होता है कि अगर y की जगह पर आप ये चीज़ पुट कर देंगे तो आपका लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड बराबर हो जाएगी। ये मतलब होता है सॉल्यूशन का, ठीक है। बात समझ में आई? This is all the solution. Suppose आपको ये तो पता चल गया, क्या देखकर, इस तरीके की पावर देखकर, वाई स्क्वायर और वाई देखकर आपको पता चल गया रिकाटी है, बट सॉल्यूशन नहीं दिया हुआ। आप क्या करें इसको सॉल्व करने के लिए? तो आपको अपनी तरफ से सॉल्यूशन लेने हैं। क्या क्या जनरल सॉल्यूशन लेते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। अगर सॉल्यूशन नहीं दिया हुआ तो y इक्वल्स टू वन लें, y इक्वल्स टू माइनस वन लें, y इक्वल्स टू एक्स लें और y इक्वल्स टू माइनस एक्स लें। वैसे तो ऐसा होता नहीं कि वो सॉल्यूशन ना दे, लेकिन अगर नहीं देता तो ये ट्राई आपको जरूर करना है, इन्हीं में से कोई ना एक आ जाता है। तो अगर वो सॉल्यूशन नहीं देता है तो वो तभी नहीं देता जब ये चीज़ें होती हैं जनरली, ठीक है। बात समझ में आ गई? तो ये आपने ट्राई करना है, क्लियर है। और अगर इक्वेशन में कहीं e की पावर x की फॉर्मेट में ये जो फंक्शन है, जैसे ये हमारा q है, ये हमारा p है, ये हमारा r है, है ना, ये हमारा यहाँ पर p होता है, यहाँ पर q होता है, यहाँ पर r होता है। बाई चांस ये सपोज e की पावर x में है तो आपको y की पावर e की पावर x और ले लेना है सब्सटीट्यूशन, मतलब सॉल्यूशन, तो आपका मैच जरूर करेगा वहां पर, आपका वहां पर मैच जरूर करेगा। बात समझ में आई? क्लियर है? सागर तिवारी स्टैटिस्टिक्स क्लास, भाई बिल्कुल मैंने आपको बोला ना, देखिए थोड़ा सा ऑनबोर्डिंग में जब फैकल्टीज़ ऑलरेडी आ चुकी हैं, मैं आपको बता दिया था, और थोड़ा सा लॉन्च करने में उन्हें टाइम लगता है। टाइम जैसे कि भाई उन्हें थोड़ी सी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन, उनके पास पूरा सेटअप जाता है घर पर, ठीक है, सेटअप जाता है और उनको ट्रेनिंग दी जाती है सेटअप की कि भाई कैसे होना है। बहुत सारी चीज़ें ऑनबोर्डिंग पर हमें देखी जाती हैं, तब जाकर ऑनबोर्डिंग होती है, तो उसमें थोड़ा सा टाइम लग जाता है सागर तिवारी, ठीक है। तो भाई उसके लिए थोड़ा सा वेट करें आप, लेकिन ये क्लासेस जल्दी स्टार्ट हो जाएंगी। आपको iit jam की तैयारी स्टैटिस्टिक्स की पूरा प्रॉपर कराई जाएगी, ठीक है ना, डोंट वरी अबाउट दैट. चलिए बात समझ में आई आपको, यहाँ पर क्लियर हुआ। चलिए तो सॉल्यूशन क्या होता है मैंने आपको बता दिया, और सॉल्यूशन अगर नहीं दिया तो क्या करना है वो भी बता दिया मैंने आपको। अब आपने क्या करना होता है जब आपकी Riccati Equation होती है इस टाइप में, जैसा कि वो है, तो सब्स्टिट्यूशन क्या करना है, y इक्वल्स टू v, v क्या होता है, सॉल्यूशन ऑफ differential equation, है ना। तो हम क्या सब्स्टिट्यूट करेंगे, y की जगह जैसे v प्लस वन बाई जेड होता है, तो v की जगह हमें यहाँ पर क्या पुट करना है, x, और यहाँ पर करना है वन बाई जेड। ये z क्या है, ये वो डिपेंडेंट वेरिएबल है जो y की जगह लेने वाला है। अभी तक यहाँ पर y डिपेंडेंट वेरिएबल है, अब z हो जाएगा। बात समझ में आ गई, ठीक है। आप इसको u भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आप इसको x प्लस यू भी लेके बुक्स में सॉल्व किया जाता है, x प्लस यू लेकर सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। U is the taking place of y dash, ठीक है, क्लियर है भाई, बात समझ में आई।
यहाँ पर सबको क्लियर होगा ये चीज़। ये पहला सब्सटीट्यूशन करना है। दूसरा सब्सटीट्यूशन क्या करना है, y डैश की जगह पर हमें पुट करना होता है, आ, इसका तो हो गया वन, और वन अपॉन जेड स्क्वायर यहाँ पर ज़रूर आता है, वन अपॉन जेड स्क्वायर, ठीक है ना। जब डेरिवेटिव लेंगे तो वन अपॉन जेड स्क्वायर आता है, और यहाँ पर क्या आ जाता है, d, d z, d z by d x, right, d z by d x, ये चीज़ आ जाती है, ठीक है। वन तो ये हो गया। अब मुझे ये सारे सब्सटीट्यूशन मैंने यहाँ कर दिए, ये सारे सब्सटीट्यूशन मैंने यहाँ पर कर दिए हैं। तो उसको देखते हैं कैसे करेंगे सब्सटीट्यूशन। तो जब सब्सटीट्यूशन मैंने किया, मेरे साथ साथ आप भी करेंगे सब्सटीट्यूशन और आंसर निकालेंगे। तो जब मैंने यहाँ पर सब्सटीट्यूशन किया, what I got here, d y by d x की जगह मैंने ये पुट कर दिया one plus one upon z square, ठीक है ना, one upon z square d z by d x is equals to, is equals to ये वाई स्क्वायर है, वाई स्क्वायर की जगह क्या पुट करना है, एक्स प्लस जेड का whole square, x plus z का होल स्क्वायर, ठीक है, एक्स प्लस जेड का whole square, sorry x plus one by z का होल स्क्वायर यहाँ पर होगा। अभी मैं पूरा प्रॉपर बेसिक से आपको करके दिखा रहा हूँ, इसको फास्ट भी बताएंगे, फास्ट कैसे करना है। Two x minus one, y की जगह पर x plus one by z plus x square minus x plus one, ठीक है, यहाँ तक कोई डाउट नहीं होगा आपको। अब इनको मल्टीप्लाई करते हैं सभी को, है ना, बस z में हमारा डिपेंडेंट वेरिएबल इसको रहने देंगे। तो मैंने जो z वाले हैं, z इनको थोड़ा सा अलग लिया, जैसे यहाँ पर हो जाएगा हमारा, जब ओपन होगा तो ये होगा x square plus one upon z square plus two x z, है ना, two twice of x by z, ये चीज़ आ जाएगी। और यहाँ पर भी इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ऐसा मैंने किया तो one plus one upon z square and d z by d x is going to be x square plus two x by z plus यहाँ पर हो जाएगा one upon z square minus two x square, इसको भी मल्टीप्लाई कर लेंगे टू एक्स स्क्वायर, यहाँ पर आ जाएगा plus two x by z minus x minus one by z, ये चीज़ आ गई है। और यहाँ पर तो हमारा plus x square minus x plus one था ही था, अब ये जो चीज़ है, ये z डैश लिख लेता हूँ मैं इसको, ठीक है ना, दिस इज़ z डैश। तो जब मैंने इनको सॉल्व किया, देखिए यहाँ पर ये एक्स स्क्वायर, ये माइनस टू एक्स स्क्वायर, ये एक्स स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर कैंसिल आउट हो जाएंगी। देन यहाँ पर आपको दिख रहा है ये प्लस एक्स है, ये प्लस एक्स है, ये माइनस एक्स से कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। फिर देन यहाँ पर है plus two x by z, यहाँ पर वैल्यू क्या आ रही है आपकी, plus two x by z, और यहाँ पर minus two x by z है, ये भी हट जाएगा। अभी आप यहाँ पर देखेंगे बचेगा वन बाई जेड स्क्वायर और वन बाई जेड स्क्वायर, यहाँ पे तो सारी चीज़ें कैंसिल आउट हो गई, ये प्लस वन बाई जेड और प्लस वन, ये प्लस वन इस प्लस वन को हटा देगा। तो अब यहाँ पर मैं कह सकता हूँ कि one upon z square d z by d x की जो वैल्यू बचेगी that is going to be one upon z square, one upon z square ये प्लस वन बाई जेड, ये चीज़ हो जाएगी। अब मैं कह सकता हूँ कि z डैश जो होगा, z डैश जो होगा यहाँ पर हमारा, अच्छा यहाँ पर माइनस वन माइनस होगा ना, सॉरी यहाँ पर एक भाई माइनस का साइन आएगा, वन प्लस नहीं आएगा, ये वन माइनस आएगा क्योंकि वन बाई जेड है ना, तो यहाँ पर माइनस आएगा, ठीक है, दिस इज माइनस. अब यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जो फाइनली आएगा तो z dash equals to z dash जो होगा तो minus z square and one upon z square plus one by z. अब ये कैसी इक्वेशन बनी है ये आपको थोड़ा देखना है। जब ये z स्क्वायर इधर जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर आ जाएगा वन, और जब z स्क्वायर इधर आएगा तो मेरे पास बन जाएगा तो z dash plus z equals to minus one. तो ये मेरी लीनियर differential equation बन गई है, है ना, ये तो मेरी क्या बन गई है, लीनियर differential equation बन गई है ना, by d z by d x plus z equals to minus one. तो p क्या है वन, q क्या है minus one, that's it, this is a linear differential equation. इसको जब सॉल्व करेंगे तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर जब हमने निकाला, सो इंटीग्रेटिंग फैक्टर हमारा होगा e की पावर वन यानी dx, तो ये हो जाएगा e की पावर x। अब ये वैल्यू हो जाएगी z इंटू ई की power x is equals to integration of ये माइनस वन है, e की पावर x माइनस में dx प्लस c, तो z इंटू ई की पावर x, ठीक है ना, z इंटू ई की power x equals to minus e की power x plus c, this is going to be the solution. इसमें e की पावर x आप अलग भी ले सकते हैं और हमारा सॉल्यूशन आ जाएगा। अब यहाँ पर z की वैल्यू आपने पुट करनी है, z क्या था हमारा वन प्लस सॉरी जैसे y क्या था, y था हमारा one plus one by z, right. ये v, v plus one by z, तो v क्या था हमारा वन था सॉल्यूशन, ठीक है ना। तो नहीं, v क्या था, x था ना, सॉरी v क्या था हमारा, x था, सॉरी। तो this is this was x plus one by z, y क्या था, x plus one by z। तो आप यहाँ से किसकी वैल्यू निकाल लेंगे, z की वैल्यू निकाल लेंगे। तो वन बाई जेड क्या होगा हमारा, सो वन बाई जेड होगा हमारा y माइनस एक्स, जिसको आप इन्वर्स करेंगे तो z equals to one upon y minus x. तो यहाँ पर one upon y minus x put कर देंगे आप, ठीक है ना। तो या फिर आप एक काम करें, ये जो सॉल्यूशन है z की वैल्यू निकाल लें यहाँ पर, z की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारी, z इक्वल्स टू आ जाएगा e की पावर माइनस ई की पावर x अपॉन e की पावर x, ठीक है, प्लस c अपॉन e की पावर x। तो y की वैल्यू क्या थी, x, तो y की वैल्यू हो जाएगी x plus one by z, और z की वैल्यू क्या है, माइनस ई की पावर x प्लस c, और यहाँ पर e की पावर x आ जाएगा, ठीक है। This is going to be the solution of the Riccati equation. तो यहाँ पर आपको समझ कि how to do the Riccati equation. तो Riccati differential equation को कैसे सॉल्व करना है, तो आपने क्या किया, ये Riccati differential equation थी हमारी, आपने सब्स्टिट्यूशन क्या करना है, y equals to v plus one by z, v क्या होता है, सॉल्यूशन, ठीक है, वो सारा किया सेम, और सब्स्टिट्यूशन y डैश की जगह ये पुट कर दिया, फिर सारी चीज़ें अपने आप कट जाती हैं, हमारी लीनियर differential equation बचती है, दैट्स गिव द आंसर। तो यहाँ पर अगर किसी को भी डाउट है तो बताइए, एक और क्वेश्चन करते हैं इसी टाइप का, देन आगे चलते हैं, ठीक है, फिर इसके ऊपर क्वेश्चंस करेंगे, देन इसके ऊपर क्वेश्चंस ट्राई करेंगे। बोले भाई कोई डाउट, कोई परेशानी यहाँ पर? चलो क्वेश्चन करते हैं एक और। ये मैं चाहता हूँ ये क्वेश्चन आप ट्राई करें। Question is find the general solution, find the general solution of differential equation. Differential equation का जनरल सॉल्यूशन बताना है आपने। इक्वेशन दी हुई है y dash equals to two x y square plus one minus four x y plus two x minus one.
ठीक है, तो मैंने देखा यहाँ पर y डैश है, यहाँ पर y स्क्वायर है और यहाँ पर y है। ये Riccati Equation है, इससे देख के पता चल जाता है। और दूसरा यहाँ पर सॉल्यूशन भी दिया होता है, अगर नहीं दिया तो भी क्या करना है वो मैंने आपको बताया था। If y equals to one is a solution, solution क्या होता है वो मैंने आपको दिखाया था। तो y इक्वल्स टू वन अगर सॉल्यूशन है तो find the general solution of this differential equation. ठीक है, इसकी differential equation आपको बतानी है क्या होगी। तो हरी अप एंड फास्ट, जल्दी से बताइए आंसर क्या होगा, जल्दी से ट्राई करिए and give me the answer fast. ठीक है, जल्दी बताइए what is going to be the answer. चलो अब देखिए, मैंने आपको यहाँ पर बेसिक से बताया था कि भाई बेसिक से कैसे सॉल्व करते हैं, क्या क्या हमें स्टेप करने होते हैं। ठीक है, मैं आपको इसको करने से पहले एक शॉर्ट ट्रिक भी बताता हूँ। शॉर्ट ट्रिक क्या करनी है आपने, ध्यान से सुनिएगा। शॉर्ट ट्रिक ये करनी है, ठीक है, जैसे आप यहाँ पर ये सब्स्टिट्यूशन कर रहे थे, ठीक है ना, सब्स्टिट्यूशन आप ये कर रहे थे प्रॉपरली। आपने क्या करना है, जब भी आपको Riccati Equation दिखाई दे तो पी क्यू आर तो आपको पता ही है क्या होते हैं, है ना, you know very well what is P Q R, है ना। पी क्यू आर यहाँ पर होते हैं, फंक्शन ऑफ एक्स होते हैं ये, these are the function of x, P Q R. तो आपकी जो differential equation बनती है वो क्या बनती है, उसका फाइनल, जैसे मैंने आपको बर्नौली का बताया था, ऐसे इसका भी फाइनल बता देता हूँ। ठीक है, जब भी आप रिकाटी को सॉल्व करते हैं और ये सारे सब्स्टिट्यूशन करते हैं तो बहुत लेंथी प्रोसीजर हो जाता है। इसका आप डायरेक्ट प्रोसीजर भी याद रख सकते हैं कि जो भी हमारी वैल्यू बनेगी, जब भी आप y की जगह पर v plus one by z solve करें, पुट करेंगे where v is the solution, तो होगा क्या कि आपकी जो रिकाटी बनेगी वो बनेगी, जो लीनियर differential equation बनेगी वो बनेगी z डैश प्लस, ये याद रखना है आपको, two P V plus Q, ठीक है, z equals to minus p, equals to minus p. Check करते हैं, ठीक है ना, आपको पता है ना अभी हमारी differential equation क्या बनी थी, यहाँ पर ये differential equation बनी थी। अब चेक करते हैं क्या ये बन रही है। तो ये z डैश यहाँ पर पुट किया आपने, पुट किया, p की वैल्यू कितनी है, वन है, p की वैल्यू कितनी है, वन है, तो टू ये हो गया हमारा वन। V की वैल्यू कितनी थी, v की वैल्यू x है हमारी, plus q, q क्या है हमारा, q हमारा ये है minus two x minus two x plus one, right, minus two x plus one, sorry plus one, ठीक है ना, ये हो जाएगा। इसके बाद इसको मल्टीप्लाई करना है z से, equals to minus p, minus p क्या है हमारा, अब जैसे मैं कहूँगा माइनस पी है तो माइनस ये वन होगा, ठीक है। अब इसको जब मैंने सॉल्व किया तो देखो यहाँ पर क्या है, ये चीज़ क्या आ रही है, this is two x and this is minus two x, cancel out हो गया। तो मेरे पास जो differential equation बन रही है वो z, z dash plus z, ठीक है ना, ये वन बचेगा, इक्वल्स टू माइनस वन। तो क्या यही differential equation हमारी बन रही थी? यस, यही differential equation बन रही थी। तो आपको ये सब्सटीट्यूशन करके बहुत बड़ा लॉन्ग प्रोसीजर करने की ज़रूरत नहीं है, सीधा आपने ये मेथड फॉलो करना है रिकाटी में, ठीक है। बात समझ में आ गई। तो this is the short method for doing this question, this is the short method for doing such type of question. बोलो बात समझ में आती है यहाँ तक? यहाँ तक बात क्लियर है आपको? कोई दिक्कत कोई परेशानी हो तो बताइए, ठीक है। तो बड़े आसानी से आप इस चीज़ों को इजीली सॉल्व कर सकते हैं। बात क्लियर है क्या? चलिए अब यहाँ पर नेक्स्ट पर चलते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन को भी इसी तरीके से करना है, ठीक है। तो याद रखना है कि जब भी आपको रिकाटी दिखाई दे, सब्स्टिट्यूशन मत करो, मतलब दो सब्स्टिट्यूशन करते हैं ना हम, y की वैल्यू सब सॉल्यूशन क्या है, v प्लस v क्या है one, one plus one by z, ये सॉल्यूशन करते हैं y की जगह पर, और y डैश की जगह क्या पुट करते हैं, दिस इज ज़ीरो हो जाएगा, minus one upon z square z dash ये पुट करते हैं। तो ये सब ना करके आप सीधा एक काम करेंगे कि जो हमारी differential equation बनती है वो सीधा बनती है z डैश, ठीक है ना, क्या था, आ, ये यहाँ पर प्लस होता है, फिर यहाँ पर होता है टू पी वी, है ना, two P V plus Q, two P V plus Q into Z equals to minus P, ठीक है, ये होता है। मतलब ये z डैश होगा, यहाँ पे z होगा, तो यहाँ पर माइनस पी होगा, और इस z के साथ two P V plus Q होगा, ये ध्यान रखो। अब z डैश तो ठीक है, z डैश हमें चाहिए, ये लीनियर differential equation बनेगी तो z डैश है, ठीक है, plus two P V, two P V, P क्या है हमारा, दिस इज पी, है ना, तो two into Two in two x, two x, तो पी एक्स, ठीक है ना। V कितना है हमारा, v है हमारा वन, सॉल्यूशन, सॉल्यूशन क्या है हमारा वन प्लस q, q कितना है हमारा, q आपको दिख रहा है ये वन माइनस फोर एक्स है, तो plus one minus four x ये मैंने लिख दिया यहाँ पर, यहाँ पर लिख दिया z, और p की वैल्यू कितनी है माइनस टू एक्स। अब जब मैंने इसको सॉल्व किया तो ये चीज़ देखिए क्या आ रहा है, ये फोर एक्स आ रहा है, this is four x and this is minus four x, cancel out हो गया। तो z dash plus z equals to minus two x, तो यहाँ पर p की वैल्यू कितनी है वन, ये q की वैल्यू है। बात समझ में आ गई। अब हमें सॉल्यूशन निकालना है, सॉल्यूशन निकालने के लिए इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाला। इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या होगा, इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या होगा, e की power x d x, sorry d x, तो e की पावर x हमारा इंटीग्रेटिंग फैक्टर हो गया। तो जो सॉल्यूशन आएगा वो आएगा z into e की power x equals to integration of minus two x into e की पावर x d x, ठीक है ना, प्लस सी। अब यहाँ पर आपको एक रूल याद रखना है यार, यहाँ पर आप वैसे प्रोडक्ट रूल लगा सकते हैं आईलेट से, ठीक है ना, बट ये चीज़ ध्यान रखें कि कभी भी इंटीग्रेशन हो टी एक्स ई की पावर एक्स का कभी भी इंटीग्रेशन होता है तो ये रट लें, ई की power x x minus one उसका इंटीग्रेशन होता है, integration of x into e की, क्योंकि बहुत बार यूज़ होगा differential equations में, तो ये x इंटू ई की पावर एक्स का डिफरेंट इंटीग्रेशन होता है ये ई की power x x minus one, तो एज अ ट्रिक याद कर लो इसको, ठीक है। तो मैंने फटाफट, क्योंकि मुझे याद है, मैं इंटीग्रेशन आईलेट के थ्रू आप प्रॉपर कर लो, प्रोडक्ट रूल लगा लो, ठीक है ना, या फिर इस तरीके से कर लो सीधा। तो z इंटू ई की पावर x बराबर होगा e की पावर माइनस बाहर था, माइनस टू बाहर था, माइनस टू बाहर था, तो e की power x x minus one plus c. अब z की वैल्यू निकाल लो यहाँ से, ठीक है ना, z की वैल्यू क्या होगी, minus two x minus one plus c upon e की पावर x, और y आपको पता था क्या था, one plus one by z. अब z की वैल्यू, ये सारी वैल्यू यहाँ पुट कर देना, आपका सॉल्यूशन आ जाएगा पूरा का पूरा इस riccati differential equation का, ठीक है ना। इस riccati differential equation का पूरा का पूरा क्या आ जाएगा, आपका सॉल्यूशन आ जाएगा, ठीक है। होप कि आपको यहाँ तक चीज़ें समझ में आ गई होंगी, यहाँ तक आपको कोई डाउट नहीं होगा। अगर डाउट है तो बताइए, देन आगे सॉल्व करेंगे। जल्दी बताइए भाई, anyone having any doubt here? किसी को भी कोई डाउट हो तो बताइए। क्लियर है भाई?
I think it should be clear to all of you. एक और क्वेश्चन करते हैं, ये आपके लिए, ठीक है ना। ये क्वेश्चन जो है अब ये आपके लिए है, आप थोड़ा सा ट्राई करें और मुझे बताएं आंसर क्या होगा। तो question is solve the differential equation, solve the differential equation. क्या differential equation है? Y dash equals to three y square minus one plus six x y plus three x square plus x plus one, ठीक है, where y equals to x is a particular solution, y equals to x is a particular solution, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे बताइए। Y equal to x equals is a particular solution. अब इसको सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना है, is a particular solution, इसको सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना है, ये रिकाटी है, पहली चीज़ तो इससे पता चलती है कि इससे रिकाटी है। दूसरी चीज़ कैसे पता चलती है, देखो ये y dash है, ये y square है, ये y है, रिकाटी है। ये चीज़ p हो जाएगा, ये चीज़ q हो जाएगी, ये चीज़ r हो जाएगा। जनरल सॉल्यूशन सीधा कैसे निकालते हैं वो मैंने आपको बताया था, या तो आप बेसिक से सब्सटीट्यूशन करो या सीधा निकालो। Z dash हमने क्या सब्सटीट्यूशन किया है, y equals to x plus one by z, ये सब्सटीट्यूशन किया है। और सब्सटीट्यूशन क्या किया है, y dash equals to one plus one minus one by z square z dash, ये आएगा, ठीक है। ये सब्सटीट्यूशन करके भी हम बहुत बड़ा कैलकुलेशन में फंस जाते हैं, हम सीधा आंसर लिख सकते हैं। जो हमारी differential equation बनेगी वो बनेगी z dash plus यहाँ पर z होगा और यहाँ पर माइनस पी होगा, और z के साथ क्या होगा, two P V, two P V plus Q, ठीक है ना। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ये आपका थोड़ा सा क्वेश्चन को फास्ट करने का तरीका है। Two P V plus Q बस बीच में याद रखना है। अब पी वी क्यू ये सब क्या होते हैं आपको पता है। अब मैंने यही चीज़ सॉल्व करी, भाई पी क्या है हमारा, दिस इज पी थ्री। चलो जेड डैश लिख लिया, ठीक है। तो टू इंटू पी, पी कहाँ है, पी ये रहा, ये रहा थ्री, तो टू इंटू थ्री। वी कहाँ है, वी हमारा सॉल्यूशन है ये एक्स, थ्री एक्स लिख लिया ना, ये थ्री एक्स ही लिखने हैं, एक्स, ठीक है, सिक्स एक्स हो गया। तो ये थ्री था और ये हमारा टू था और ये वी था, प्लस क्यू, क्यू कितना है, ये क्यू है हमारा minus one minus six x, ये हो गया जेड, और माइनस पी की वैल्यू हो जाएगी माइनस थ्री। तो आप देख सकते हैं दिस इज जेड डैश, ये माइनस सिक्स एक्स और ये सिक्स एक्स कैंसिल आउट हो जाएगा, minus z equals to minus three. अब आप यहाँ से इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाल देंगे। इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या होगा, इंटीग्रेटिंग फैक्टर होगा e की power minus one, minus one d x, तो ये हो जाएगा e की power minus x which is one upon e की पावर x, इंटीग्रेटिंग फैक्टर हो जाएगा। अब आप इसको यहाँ पर सॉल्व कर देंगे, ठीक है ना। जब सॉल्व करेंगे तो हमारा जो सॉल्यूशन आएगा that is z into one upon e की power x integrating factor, integration of q, q कितना है minus three, minus three into e की power minus x d x, ठीक है, प्लस सी। तो आपको पता ही माइनस आ जाएगा तो माइनस से ये थ्री हो जाएगा, तो हमारा हो जाएगा z into one upon e की power x is equals to, ठीक है, वो हो जाएगा थ्री ई की power minus x plus c. अब आप z की वैल्यू निकाल लो और z की वैल्यू यहाँ पर पुट कर देना, y equals to x plus one by z, z की जो भी वैल्यू आएगी वो यहाँ पर पुट कर देना, you will get the solution of this differential equation. तो बहुत आसान होता है। देखिए मैंने आपको दो इक्वेशन करनी बताई है और दोनों विद ट्रिक्स बताई हैं, तो ट्रिक याद रखोगे फटाफट क्वेश्चन को सॉल्व कर लोगे। बात समझ में आई? तो चलिए आज का session यहीं तक करते हैं। क्लैरियट्स हमारा रह गया, क्लैरियट्स के ऊपर मैं एक और session ले लूँगा, ठीक है ना। तो differential equation से लीनियर differential equation है हायर ऑर्डर की, ये आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी, ठीक है। बर्नौली आपको समझ में आ गई, रिकाटी आपको समझ में आ गई होगी। तो आज का session यही एंड अप करते हैं। और but before we end this session मैं आपको बता दूं, देखिए आप Unacademy की Unacademy पर जाकर मेरी प्रोफाइल फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पर मेरे फ्री लेक्चर्स और मेरे जो पेड बैचेज हैं। और देखिए मैं आपको एक चीज़ बता दूं, iit jam में श्योर शॉट सक्सेस गारंटी के लिए, iit jam में श्योर शॉट सक्सेस गारंटी के लिए भाई आप 2022 में Mathematics अगर आप एमएससी से एमएससी करना चाहते हैं आईआईटी से, तो मेरा बैच लॉन्च होगा, पेड बैच लॉन्च होगा जुलाई में, सॉरी जून में, ठीक है। तो भाई उसे ज्वाइन कर लेना, इनरोल कर लेना, कोड लगाना SATY और इनरोल हो जाना उसमें। डेफिनेटली मतलब 100% गारंटी के साथ सिलेक्शन वाला बैच होगा वो। मैं वो सारी चीज़ें आपको बता दूंगा जो आपके एग्ज़ाम्स में बेसिस कॉन्सेप्ट पूछे जाते हैं और वो सारे तरीके आप सीख लेंगे, ठीक है ना। तो that's all for today guys, have a thank you for watching this session. Subscribe करें, लाइक एंड शेयर करें। Have a great day and bye till the next session.